नमस्कार साथियों, Knowledge study lalit की वीडियोज में आपका स्वागत है। साथियों, यहाँ पर हम रोज बातचीत के दौरान प्रयोग होने वाले Sentences के बारे में बात करेंगे। गाइज, इन Sentences को आप रोज बातचीत में प्रयोग करके अपनी इंग्लिश को आसानी से इम्प्रूव कर सकते हैं। चलिए गाइज, बिना देरी किए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को देखने से पहले चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। गाइज, आपका सेंटेंस नंबर एक है, मैंने पटना विश्वविद्यालय से बीए पास किया है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, I have done my BA from Patna University. मैंने पटना विश्वविद्यालय से बीए पास किया है। I have done my BA from Patna University. Sentence number दो है, आप सफल हों। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, मे you succeed. आप सफल हों। May you succeed. आपका सेंटेंस नंबर तीन है, मेरे पास रहने के लिए घर है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, I have a house to live in. मेरे पास रहने के लिए घर है। I have a house to live in. Guys, जब हम घर में या किसी जगह पर रहने के लिए बात करते हैं तो वहां पर लिव इन का प्रयोग किया जाता है, न कि लिव का। ये बात एग्जाम में पूछी जा चुकी है। आपका सेंटेंस नंबर चार है, मैंने उसे चाय पर बुलाया था। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, I invited him to tea. मैंने उसे चाय पर बुलाया। I invited him to tea. आपका सेंटेंस नंबर पांच है, तुम्हारा नाम लिस्ट में नहीं है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, Your name is not in the list. तुम्हारा नाम लिस्ट में नहीं है। Your name is not in the list. आपका सेंटेंस नंबर छह है, आपकी घड़ी में कितना बजा है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, What's the time by your watch. आपकी घड़ी में कितना बजा है। What's the time by your watch. आपका सेंटेंस नंबर सात है, हम लोग फर्स्ट क्लास में सफर नहीं करते। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, We do not travel in first class. हम लोग फर्स्ट क्लास में सफर नहीं करते। We do not travel in first class. आपका सेंटेंस नंबर आठ है, तुम्हें कुछ कम खाना चाहिए। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे, You should eat a little less. तुम्हें कुछ कम खाना चाहिए। You should eat a little less. आपका सेंटेंस नंबर नौ है, तुम पेटू हो। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे You are a glutton. तुम पेटू हो। You are a glutton. Guys, glutton का मीन्स होता है ठूंस कर खाने वाला, पेटू और भक्षक आदि होता है। गाइस, हर वीडियो में हम लोग कुछ न कुछ नया जरूर सीखेंगे। आपका सेंटेंस नंबर दस है। मैं गरम गरम चाय पसंद करता हूँ। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे I like fairly hot tea. मैं गरम गरम चाय पसंद करता हूँ। I like fairly hot tea. आपका सेंटेंस नंबर ग्यारह है। वह जो कहता है सत्य नहीं है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे Whatever he says is not true. वह जो कहता है सत्य नहीं है। Whatever he says is not true. आपका सेंटेंस नंबर बारह है। जल्दी करो वरना गाड़ी छूट जाएगी। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे Hurry up otherwise you will miss the train. जल्दी करो वरना गाड़ी छूट जाएगी। Hurry up otherwise you will miss the train. Guys, hurry up का मीन्स होता है जल्दी करना और तेजी से आदि होता है। आपका सेंटेंस नंबर तेरह है। वह झूठ बोलता है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे He tells a lie. वह झूठ बोलता है। He tells a lie. आपका सेंटेंस नंबर चौदह है। मेरी घड़ी खराब है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे My watch is out of order. मेरी घड़ी खराब है। My watch is out of order. Guys, यह वीडियो का लास्ट सेंटेंस है। आपका सेंटेंस नंबर पंद्रह है। मेरे पास एक भी पैसा नहीं है। इस वाक्य को इंग्लिश में बोलेंगे I don't have a single paisa. मेरे पास एक भी पैसा नहीं है। I don't have a single paisa. तो गाइज, ये था इस वीडियो का लास्ट सेंटेंस। गाइज, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दीजिए। और गाइज, यदि आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए रोजाना ऐसी वीडियो को देखने के लिए। गाइज, आपके एक कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है। चलिए गाइज, फिर मिलेंगे हम किसी और वीडियो को लेकर। तब तक आप मुझे इजाजत दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।